Good morning everyone. चलिए अभी हम लोग आज स्टार्ट करने जा रहे हैं न्यू चैप्टर है linear equation in two variable. अब ये linear equation in two variable ये class-9th में, इससे पहले आप लोग प्रीवियस क्लास में linear equation in one variable के बारे में पढ़ चुके हैं। तो देखिए चलिए इसको क्या होता है टू वेरिएबल में, आपको मैं थोड़ा सा रिकॉल कर देता हूँ। चलिए linear equation in one variable क्या होता है, जैसे कोई इक्वेशंस आपको a x, a x plus b is equal to zero इस फॉर्म में होता है, where a does not equal zero, b चाहे जीरो होगा पर ए का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। अगर कोई इक्वेशन इस फॉर्म में होता है तो वो हो गया linear equation in one variable. इसमें देखिए एक ही वेरिएबल है, लेकिन ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म है, जरूर नहीं कि आपको इस तरह से ही दिखेगा। जैसे कभी कभी एग्जाम्पल में आपको x, x is equal to zero भी दिख जाएगा, तो ये एक linear equation in one variable है। इसमें आपको ये x जो है ना, x is equal to zero, R H में जीरो है ही, और यहाँ आपको a का वैल्यू जो है, क्योंकि a एक रियल नंबर है लेकिन उसका वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, तो यहाँ से a का वैल्यू इसमें कोएफिशिएंट ऑफ x क्या हो गया, वन है, और b यहाँ इसको हम ये भी लिख सकते थे x plus zero is equal to zero, तो b का वैल्यू जीरो हो जाएगा। ओके, अब जैसे कि x plus six is equal to zero, तो ये आपको इस फॉर्म में है, है ना, तो यहाँ से a का वैल्यू वन और b का वैल्यू ये सिक्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसको और समझ लेते हैं, इसमें आपको क्लियर हो जाएगा सारा। ये linear equation in two variable जो है, an equation of the form a x plus b y plus c is equal to zero इस फॉर्म में होना चाहिए, where a b c are real number. ये ए बी और सी क्या है, रियल नंबर्स हैं, इसका कुछ भी वैल्यू हो सकता है, बट रियल नंबर्स में ये a is equal to zero नहीं होना चाहिए, मतलब a does not equal zero and b does not equal zero. ये क्यों बताते हैं, is called हो जाएगा तब वो linear, linear equation in two variable. In मतलब एक्स और वाई, यहाँ क्लियर कर दिया है कि इसमें एक्स और वाई वेरिएबल है, तो ए बी सी एक रियल नंबर है और ए और बी का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, सी में भी जीरो चलेगा। देखिए अगर हम a is equal to zero ले लेंगे सपोज और b is equal to zero, दोनों में से कोई भी अगर जीरो ले लेते हैं तो ये टर्म्स तो जीरो हो जाएगा। Suppose a is equal to अगर जीरो होता है तो तब तो इसमें एक ही वेरिएबल बच जाएगा ना, या बी जीरो हो जाएगा तब भी उसमें ये टर्म्स जीरो हो जाएगा, तो ये सिर्फ बच जाएगा, एक ही वेरिएबल होगा, तब ये हो जाएगा linear equation in one variable. इसलिए यहाँ पे ए और बी दोनों में से किसी का भी वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, तब जाकर के ये linear equation in two variable होगा। क्लियर है? देखिए इसका ये जनरल फॉर्म हुआ, जनरल फॉर्म का ये या standard form of the linear equation in two variable, ये होगा a x plus b y plus c is equal to zero. ये हमेशा इक्वेशन आपको इस फॉर्म में नहीं दिखेगा, लेकिन आप इस फॉर्म में कन्वर्ट करके ए बी सी का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। और ये कंडीशन कभी मत भूलिएगा, a does not equal zero and b does not equal zero also. Okay, कुछ एग्जाम्पल मैंने यहाँ लिया है, जैसे देखिए five x plus two y plus eight is equal to zero.
Root three x plus root six y is equal to zero, ये सब रियल नंबर है ए बी, और यहाँ सी आपको कुछ नहीं दिख रहा है तो कुछ जब ना हो तो सी का वैल्यू जीरो होगा। Three x minus eight is equal to five y, ये भी एक linear equation in one variable है, सॉरी टू वेरिएबल है, एक्स और वाई दिख रहा है आपको, ठीक है। यहाँ पे ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, तो अब अब हम आगे आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि how to convert a linear equation in two variable in standard form या जनरल फॉर्म में कैसे करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक, ओके। देखिए जैसे यहाँ पे आपको हमने आ, कुछ एक दो एग्जाम्पल्स लिया है, जैसे यहाँ कह रहा है write the three x minus eight is equal to five y in the form of a x plus b y plus c, इस फॉर्म में लिखना है। और साथ ही साथ आपको indicate the value of a b c. यहाँ पे गिवन क्या है, जो इक्वेशन दिया हुआ था उसको मैंने लिख लिया three x minus eight is equal to five y, clear. अब देखिए यहाँ से हम इस फाइव वाई को एल एच एस में ले लिए तो three x minus five y minus eight is equal to zero हो गया, ओके। अब आप चाहें ना तो यहाँ से भी डायरेक्ट हम लिख सकते थे ए वाई ए और बी और सी के वैल्यू, लेकिन फिर भी यहाँ देखिए थ्री एक्स ये ऐसे ही लिख देंगे, माइनस फाइव को हम क्या लिख सकते हैं प्लस और ब्रैकेट के अंदर माइनस फाइव लिख देंगे और फिर वाई आ गया, ओके। और ये माइनस एट को प्लस और ब्रैकेट के अंदर माइनस एट, क्योंकि ये a x plus b y plus c is equal to zero के फॉर्म में हमको लेना है, प्लस प्लस जो है ये बीच में। अब इस तरह से आपको ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया, क्लियर दिख रहा है। ए का वैल्यू थ्री हो गया, बी का वैल्यू माइनस फाइव हुआ और सी का वैल्यू माइनस एट हो गया। अब चाहे तो डायरेक्ट यहीं से ये जो सेकेंड लाइन मैंने लिखा ये लाइन, इस लाइन से भी डायरेक्ट हम ए का वैल्यू थ्री, बी माइनस में है तो बी माइनस फाइव हो जाता और सी का वैल्यू माइनस एट हो जाता, लेकिन ये प्रोसेस है, आप इस तरह से इसको लिखिए। चलिए सेकेंड एग्जाम्पल देखिए, जैसे क्या है x by three minus root five y by two is equal to five, इसको कन्वर्ट करना है स्टैंडर्ड फॉर्म में, या मतलब a x plus b y plus c is equal to zero के फॉर्म में। तो पहले इसको एलसीएम लिए तो सिक्स हो गया, इस तरह से आप इसको सिंप्लीफाई करिए आ, तो ये हो जाएगा two x minus three root five y और ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से हो गया ये थर्टी, ओके। थर्टी को एल एच एस में लाइए तो रू two x minus three root five y minus thirty is equal to zero. तो यहाँ अभी मैंने आपको इस तरह से यहाँ पे इसमें नहीं लिखा है, प्लस डाल के डायरेक्ट भी आप लिख सकते हैं। Hence a is equal to two and b is equal to minus three root five, okay, and c is equal to हो गया माइनस थर्टी। क्लियर है। तो अभी आपको मैंने बताया कि what is linear equation in two variable और साथ ही साथ how to convert a equation of two variable in the standard form, okay. आगे की जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम लोग बात करेंगे solution of the linear equation in two variable या उसको root of the linear equation in two variable के बारे में, ओके। तब तक के लिए बाय।